सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी की सजा पर रोक के बाद अब अविश्वास प्रस्ताव अगले हफ्ते में है और गौरव गोगोई जी मेरे साथ हैं बातचीत करने के लिए। गौरव जी, कितना बदला बदला सा होगा संसद का जो आबो हवा है? एक तरफ सजा पर रोक लगी थी तो देखा गया था कि पूरा एक्सक्लूड कर दिए गए थे राहुल गांधी, लेकिन अब कैसा परिवर्तन आप देखते हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि ये दिन तो आना था ही, क्योंकि पूरा केस झूठ के आधार पर निर्धारित था। और मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने और उनकी मोडानी सरकार ने एक ऐतिहासिक भूल की और इसका नतीजा तो उनको झेलना पड़ेगा ही। झेलना पड़ेगा कि हमारे इंडिया अलायंस में एक नई उम्मीद, एक नया जोश, एक नई ताकत आज से ही हमको उत्पन्न होते हुए दिखाई दे रही है।
आपने कहा कि गठबंधन में एक नई ताकत और स्फूर्ति आएगी। दूसरी तरफ अभी कुछ दिन पहले ही बाकायदा शरद पवार से कुछ लोगों ने अपील भी की थी कि वह उस प्रोग्राम में न जाएं जहां पर प्रधानमंत्री मोदी के साथ उन्हें शेयरिंग करनी थी। तो इसको कैसे देखते हैं? दो चीज़ें नहीं हो रही हैं, एक अलग-अलग अलग-अलग दिशा में जा रही हैं और आप कह रहे हैं कि गठबंधन को एक नई स्फूर्ति मिली है।
देखिए, वो गठबंधन को एक नई स्फूर्ति मिली है, वो तो प्रधानमंत्री मोदी जी की भाषण और गृह मंत्री अमित शाह जी के भाषण में ही पता चल रहा है। बार बार इंडिया का नाम वो ले रहे हैं, बार बार अलायंस का नाम ले रहे हैं, हमसे ज़्यादा तो वो वो ले रहे हैं। तो मैं तो उन दोनों को धन्यवाद करना चाहूँगा कि वो इंडिया अलायंस को देश भर में और लोकप्रिय कर रहे हैं, क्योंकि हमारी बातें तो मीडिया दिखाता नहीं है। उनके जब दोनों मंत्रियों मंत्री, गृह मंत्री और प्रधानमंत्री, उनका तो सीधा प्रसारण होता है, तो वो जब भी इंडिया का नाम लेते हैं वो हमारा ही प्रसारण कर रहे हैं। तो मैं तो दोनों का प्रति आभार प्रकट करता हूं। और इंडिया अलायंस से भाजपा की नींद उड़ चुकी है, वो उन दोनों के नेताओं के भाषणों से ही पता चलता है। जो नेता जिसने सोचा था कि वो अकेला सब पे भारी होगा, आज इंडिया अलायंस गठन गठन होने के बाद उनको अपने पुराने एनडीए की साथियों की याद आई और एनडीए की एनडीए दलों की बैठक बुलाई, जिसमें ऐसे भी दल थे, थे दल थे शायद जिससे वो कभी पहले मिले भी ना हो।
गौरव जी, सेवा बिल के वक्त, खासकर दिल्ली सेवा बिल के वक्त नाम नहीं लिया, ये, ये बार बार यूपीए यूपीए कहा अमित शाह ने, तो आपको क्या लगता है कि आने वाले वक्त में चुनौती दे पाएंगे? क्योंकि बार बार यूपीए का नाम लिया जा रहा है, इंडिया का नाम प्लेटफॉर्म पे अक्सर नहीं लिया जा रहा है, तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं दबाव है? और दूसरी तरफ आपसे सवाल करूंगा कि जो आ, सेवा बिल था, दिल्ली सेवा बिल, वह एक झटके के तौर पर लेते हैं?
नहीं, दिल्ली बिल संख्या लोकसभा में क्या है उससे तो हम भली भांति वाकिफ है, राज्यसभा में क्या संख्या है उसे भली भांति हम वाकिफ है। लेकिन आज तो बीजेपी दल का दोहरा नीति प्रकाशित हो गया।
एक समय में पूर्व गृह मंत्री एल के आडवाणी जी दिल्ली को पूर्ण राज्य का सम्मान देना थे, सम्मान देना चाहते थे और आज वर्तमान के गृह मंत्री उसको वो सम्मान नहीं देना चाहते। तो बीजेपी में जो ये दोहरा नीति है दिल्ली के प्रति, सिर्फ और सिर्फ क्योंकि दिल्ली में उनकी सरकार नहीं, इसे साफ साफ जाहिर होता है। उनके ही निर्वाचन जो उनका इश्तिहार था उसमें उन्होंने बोला था कि दिल्ली को हम पूर्ण राज्य का हम स्थिति देंगे, तो किसको झूठ बोल रहे थे? क्या कबूल करें कि वो अमित शाह जी की वो तो एक दोबारा एक और जुमला था। तो ये भी इसमें इस पर भी जो इनकी जो दोहरी नीति और जुमलेबाजी जो प्रकाशित हुई है, यही हमारी जीत है।
बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो साफ आपने देखा कि गौरव जी का साफ तौर पर कहना है, एक सियासी ट्विस्ट तो ज़रूर आया है, लेकिन गौरव जी मानते हैं कि अब गठबंधन की जो दिशा और दशा है उसको भी एक नई स्फूर्ति और एक नई ऊर्जा का संचार होगा और राहुल गांधी के रूप में। अजय ठाकुर के साथ राम किंकर सिंह, आज तक के लिए।